नमस्ते मैं हूं भूशन आप देखने दे न्यूज नाइन एक्स आज 27 अक्टूबर 2019 है और आज दीपावली भी है पूरा देश दिपोत्सब को लेकर उत्साह में है इस दीपावली स्वच्छता के नाम आप भी दिया जलाएं दे न्यूज नैन एक्स की ओर से आप सवों को दीपावली की धीर सारी सुख कामना है अब चलें खबरों की ओर बिहार में मुख मंत्री नितिश कुमार ने जल जीवन हरियाली योजना की शुरुवात किया यह सरकार की अतिम महत्वा कांग्षी योजना है साथी एक बड़ी जनोपयोगी योजना भी है गंभीर आरोप लगाते हुए बिहार के पुरू मुख मंत्री राबडी देवी ने कहा कि सत्ता धारी दल ने अपनी इज्जद बचाने के लिए सत्ता का दुरुपियोग कर उप्चुनाव में नात्नगर विधान सवा सीट पर कबजा जमाया है बिहार की राजधानी पटना से देश के 11 सहरों के लिए वीमान सुविधा बढ़ा दी गई है वीमान सेवा की शुरुवात 27 अक्टूबर यानी आश से शुरू हो रही है विंटर सिडूल के मुताविक कुल 57 फ्लाइट रोज दी गई है इनमें पटना से दिल्ली के लिए रोजाना 25 फ्लाइट दी गई है तो पटना से मुंबई के लिए रोजाना 6 फ्लाइट है अन्य शहरों में कोलकाता राची हैदराबाद ये नहीं लखनू नागपूर अमरित सर के लिए भी फ्लाइट जारी किया गया है सूबे के कडिब 2500 में इस साल धान खरिदगी नहीं ह बड़े हुए हैं बेखौपा प्राधियों ने 80,000 नगद और 5 लाज के जेवर लूट लिया और तो और धंतेरस के अबसर पर अपनी पतनी के साथ आए एक व्यक्ति की गोली मार कर हत्या कर दी गई मिर्तक का नाम कोशल बताया गया बिहार शरीफ के सुलिमान चक गाउं में एक महला और उसके डेर साल के बच्चे की गला दवा कर हत्या कर दी गई आरोप मिर्तका के ससुराल वालों के उपर लगा है बिहार वो यूपी की स्टियफ ने संयुक्त आभियान चला कर गोपाल गंज के कुख्यात विशाल सिंग समेच्छा अपराग्यों को गिर्पतार कर लिया मधवनी जिले की विशनपूर गाउं के पाँच बच्चे नदी में सनान करने के करम में डूब गए इनमें तीन बच्चों को तो बचा लिया गया मगर दो बच्चे की लास अभी तक नहीं मिली है बस की चपेट में पूर्णिया जिले के अमौर में 22 रोटा रोड में एक बच्ची की मौत हो गई पंचायतों में सरुष्ष्ट कार करने के लिए सुबे के तीन मुख्या को सम्मानित किया गया इनमें जहानाबाद के धरनई पंचायत के मुख्या आजै सिंग यादब, सिता मढ़ी के सिंग हुआहिनी पंचायत के मुख्या रीतू जैसवाल और नालंदा की मुख्या रंजूर शामिल है नगर विकास विभाग में 130 स्यवा निबरित अभियनताओं को रखा जाएगा हलांकि 130 पदों के लिए बाद में फ्रेस बहली भी होगी सरकार इस पर विचार कर रही है पटना में जल जमाओं से उत्मन गंदगी और कचरा पर हाई कोट ने करा संग्यान लिया है और सरकार को बिना देरी किये कचरा उठाओ का आदेश दिया है इसके लिए जिम्मेवार अधिकारियों पर सक्त कारवाई का अल्टिमेटम भी दिया गया है विहार सरकार ने निजी तोर पर बकरी पालन के लिए अनुदान की योजना स्विक्रित कर लिया है इसके तहट पिछडे वर्ग के बकरी पालकों को पचास फीजदी और यसी एस्टी सिरनी वालों को साथ फीजदी अनुदान मिलेगा मुझफरपूर के आउडाई परखंड में व्याप्त भरष्टा चार के खिलाफ चल रही सत्या ग्रह पांच में दिन भी जारी रहा इधर साहवगंज परखंड के एक पंचायत में सेविका साहे का बाहली में गडवरी को लेकर 6 नवंबर से अनसन करने की योजना बनाई जा रही है बांका जीले के रजोन परखंड शेत्र में डेंगू के मरीज मिले हैं इससे इलाके में हटकम मज गिया है बांका जीले के बौसी बाजार में अमजोरा गाउं के अंतराम यादब की डिक्की से उचकों ने एक लाख रूपिय उडा लिया PDT-SBI की साखा से रूपिय निकाल कर बाजार में बाईक खड़ी कर सामान खरीद रहा था बांका जीले के गोरगामा गाउं के पास एक बाईक पर सबार उचक्के ने पिस्तौल का भाई दिखा कर एक पेटोल पैम कर्मी से 5000 रुपिय छिल लिया अरडिया जीले के रानी गंग परखंड के पोखर टोला में भिजली के सोट सरकिट से आग लग गई इस घटना में पांच बडिवारों के आधा दर्जन घर राक होगे खगडिया जीले के चोथम परखंड और मानसी परखंड के चार वाट सदस्यों की मुश्किले बढ़ गई है साथ निश्चे योजना में इनके उपर सही मानक से काम नहीं कराने का आरूप है मध्यपूरा जीले के विष्णूपूर गाउं के जैशंकर प्रसाद की बाइक की डिक्की तोर कर उचकों ने एक लाख दस हजार रुपिय उडा लिया रुपिय की निकासी बैंक से की गई थी पीडित जैशंकर बाइक खड़ी कर मार्केटिंग करने चला गया था दिपाबली के एक दिन पहले सहरसा जीले के लालन हसकुटि ठाकुर बाड़ी से राम जानकी के अस्ट धातों की मुर्तियां चोड़ी हो गई इससे पूरा गाउं दुखित है जमुई के बटिया उत्पाद बैरियर के पास जारखंड से मुझफरपूर ले जाये जारहे शराब की बड़ी खेप के साथ दो लोगों को उत्पाद विभा की टीम ने दवोच लिया जब शराब की कीमत 20 लाख आखी गई है समस्तिपूर के खानपूर में एक विवसाई रंजीत मिस्र के घर चोड़ी कर बाई को हजारों की संपती उरा ली गई समस्तिपूर जीले के शेखोपूर पुलिया के पास एक आलू प्याज के विवसाई मुर्ली पुद्दार से पोने 2 लाख रूपीय फिस्तौल की नोख पर अपराधियों ने चिल लिया दर्भंगा समस्तिपूर मुख्य रोड पर दो आउटो आमने सामने टकड़ा गई इस घटना में चंदोली गाउं के मुहमत साविर की धर्दनात मोथ हो गई दर्भंगा के सिम्री में कार पर लदी 388 पोतल शडाप को कार समेथ पुलिस ने जप्त कर लिया यह थी बिहार के 21 बड़ी खबड़ें खबड़ें कैसी लगी अपना सुझाओ कमेंट बॉक्स में दे अगर हमारा यह वीडियो आप फेस्बूक पेज के माध्यम से देख रहे हैं तो फेस्बूक पेज लाइक करें अगर हमारा यह वीडियो आप यूटूब पर देख रहे हैं तो यूटूब चैनल दे न्यूज 9 एक सब्सक्राइब करें